Data science एक बहुत बड़ी फील्ड है, data science की कोई लिमिट नहीं है, पर हमें ये पता होना बहुत जरूरी है कि हमें शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए, या अगर हमें हमारा career as a data scientist switch करना है या आगे जाके हम data analytics में या business analytics में अपना करियर ले जाना चाहते हैं तो हमें उसके लिए क्या क्या सीखना जरूरी है। दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर डिवाइड करूंगा दो पार्ट। data science को मैं डिवाइड करूंगा यहाँ पर दो पार्ट में। जो पहला वाला पार्ट है उसको मैं कैटेगराइज करूंगा एज अ data analytics, या फिर आप उसको business analytics भी कह सकते हैं। और जो सेकंड वाला पार्ट है उसको मैं डिवाइड करूंगा A I, that is artificial intelligence. अब हम लोग यहाँ पर समझते हैं कि पहला और सेकंड जो पार्ट है उसमें क्या डिफरेंस है। दोस्तों बहुत बेसिक सा डिफरेंस है कि अगर आपको आगे जाके अपने को अपना career as a artificial intelligence या एज अ लाइक आप कह सकते हैं कि ऑटोमेशन में ले जाना है, या फिर अगर आपको लगता है कि आपको कुछ ऐसे एल्गो डिजाइन करना है जिन एल्गोस को एक बार आपने डिजाइन कर दिया तो विदाउट ह्यूमन या विदाउट किसी के इन्वॉल्वमेंट के वो एल्गो अपना खुद डिसीजन लेता है कि आगे क्या करना है, that is we can call artificial intelligence. इसका मतलब ये होता है, ए आई का मतलब कि बिना ह्यूमन के जो काम होता है वो वो होता है ए आई का। और अगर आपको अपना career as a A I में ले जाना है तो भी आपको data science ही सीखना पड़ेगी। पर data science में क्या सीखना पड़ेगा आपको, जैसे शुरुआत करनी पड़ेगी आपको वहां पर मैथमेटिक्स, जिसको हम कहते हैं स्टेटिस्टिक्स, उसमें relational algebra eleven twelfth level का जो मैथमेटिक्स है वो काम आता है। उसके बाद आपको उसमें आना चाहिए, एक लैंग्वेज होती है आर प्रोग्रामिंग, आप लोगों ने इसका नाम सुना होगा आर प्रोग्रामिंग, तो आपको आर लैंग्वेज सीखना जरूरी है। Then आपको उसमें आना चाहिए मशीन लर्निंग, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है मशीन लर्निंग। तो मशीन लर्निंग क्या होती है, एम एल कहते हैं उसको शॉर्ट में, डीप लर्निंग भी होती है, उसमें और आगे जाना चाहते हैं तो एन एल पी होता है, natural language processing, computer vision, उसकी कोई लिमिटेशंस नहीं है। इसमें एक बात आप ध्यान रखें, आप टेक्निकल है या नॉन टेक्निकल है, आपको ये पता होना बहुत जरूरी है कि अगर आप मशीन लर्निंग या ए आई तरफ स्विच करते हैं तो आपको data structure and algorithm D S A, data structure and algorithm पर भी कमांड होना बहुत जरूरी है। कई लोग आप में से ऐसे होते हैं जिन्होंने कंप्यूटर साइंस से बीटेक किया है, पर they don't even comfortable in data structure and algorithm, जबकि जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज है प्रोडक्ट बेस्ड जो अपने खुद के I T application develop करती है, वो सारी कंपनीज फोकस करती है डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम पे, और आपका जो इंटरव्यू होगा वो भी डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम पे ही होता है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं data science की जो पहली कैटेगरी थी data analytics का है उसको या business analytics का है। देखिए मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूँ, data analytics हो या ए आई हो, है सब आपस में इंटर रिलेट। पर मैं आपको ये क्लियर करना चाहता हूँ कि जो एम बी ए के स्टूडेंट होते हैं या जो बी बी ए के स्टूडेंट होते हैं, इन शॉर्ट अगर आप एम बी ए या बी बी ए के स्टूडेंट हैं या अगर आप आउट ऑफ इंडिया जाने वाले हैं लाइक आइल्स के थ्रू, जी आर ई के थ्रू, और आपको फ्यूचर में फर्दर लाइक एम एस करना है या कुछ भी करना है तो data analytics या business analytics का आपको सजेशन दिया जाएगा कि आप इस पे कमांड करके जाओ, अदरवाइज आपको वहां पर इंटर्नशिप्स मिलने में या जॉब मिलने में बहुत प्रॉब्लम्स आती है। तो अगर हम बात करते हैं data analytics की या business analytics की, इसमें एक वर्ड और आएगा आगे, फाइनेंशियल एनालिटिक्स। फाइनेंशियल एनालिटिक्स उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सो, दोस्तों data analytics या business analytics में आपको पहले आने चाहिए लैंग्वेज जिसे हम कहते हैं पाइथन। पाइथन लैंग्वेज क्यों आने चाहिए? क्योंकि जो बड़े बड़े डेटा फाइल्स होती है आपकी फाइनेंस की, या मैं कहूँ स्टॉक मार्केट की, या आप फाइनेंशियल जो फाइल्स होती है, जो डेटा होता है, इंश्योरेंस का डेटा होता है, म्यूचुअल फंड्स का डेटा होता है, उन सारे डेटा को अगर मुझे एनालाइज करना है और मुझे प्रेडिक्शंस निकालना है तो उसके लिए मुझे उन फाइल्स को एनालाइज करने के लिए पाइथन पाइथन प्रोग्रामिंग यूज करना पड़ेगा। और पाइथन की कई सारी होती है प्रीडिफाइंड लाइब्रेरीज, जैसे मैं नाम लेना चाहूंगा यहाँ पर, एक होती है नमपाई, एक होती है पांडास, एक होती है साइकिट लर्न। अगर उस डेटा को मुझे किसी को दिखाना है विजुअलाइज करके तो एक होती है मैटप्लॉटलिब। तो ऐसी अलग अलग तरह की आपकी पाइथन की क्या होती है, लाइब्रेरीज होती है। सो, अगर आप एक एम बी ए के स्टूडेंट हैं या अगर आप बी बी ए के स्टूडेंट हैं तो आपको पाइथन आना बहुत जरूरी है। ये मैटर नहीं करता है कि आपने पहले कभी सी या सी प्लस प्लस या प्रोग्रामिंग नहीं सीखी है, बहुत इजीली सिखाते ही हम लोग और कई सारे स्टूडेंट्स पहले सीख चुके हैं। सेकंड हम लोग बात करते हैं एस क्यू एल। जी हाँ दोस्तों, एस क्यू एल। एस क्यू एल का मतलब होता है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। आप एक बार गूगल करिएगा इसको। अगर आपको डेटा से डील करना है या डेटाबेस में डील करना है तो आपको एस क्यू एल आना बहुत जरूरी है। और एस क्यू एल का एक सर्टिफिकेशन भी होता है, उसको हम लोग कहते हैं O C A, Oracle certified associate. If you want to become professional Oracle और एस क्यू एल डेवलपर और database developer, then you have to clear that certificate which is S Q L O C A certificate by Oracle. That is very easy to clear अगर आप थोड़ा सा एस क्यू एल के लिए प्रिपेयर कर लेते हो तो। दोस्तों पहले नंबर पे पाइथन था, सेकंड नंबर पे S Q L. Now the third most important tool और we can say that a software which you need to learn as a as a M B A और एज अ फाइनेंशियल स्टूडेंट और as a data analytics, you have to learn for Tableau for data visualization. जी हाँ दोस्तों, टैबल्यू टैबल्यू की अगर मैं बात करता हूं तो ये एक तरह का डैशबोर्ड होता है, एक तरह का सॉफ्टवेयर होता है। ये बेसिकली तीन तीन होते हैं मतलब software. First one is Tableau, second one is Power B I and third one is S S S. So S S और पावर बी आई की मैं भी बात नहीं करूंगा, मैं आपसे बात करना चाहता हूं टैबल्यू की। टैबल्यू एक तरह का टूल होता है जो कि आपको काम आता है किसी भी डेटा को किसी भी डेटा को विजुलाइज करने के लिए, अलग अलग तरह के ग्राफ ड्रॉ करने के लिए। और अगर मैं चाहता हूं कि भाई किसी बिजनेस में कितने बार अप डाउन आए तो उसके मेरे पास डेटा एक्सेल में रखा हुआ है, बट अगर मुझे उससे अलग अलग तरह के ग्राफ प्रिंट करना है या मुझे किसी को बैलेंस शीट दिखाना है in the form of chart, तो उसके लिए मुझे ग्राफिकल प्रेजेंटेशन अगर मुझे करना है तो मुझे टैबल्यू की जरूरत पड़ती है। और टैबल्यू का बहुत यूज है आज इंडस्ट्री में। अगर मैं बात करता हूँ, मेरे कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि जी आर ई, जीमेट, आइल्स के थ्रू बाहर गए और वो टैबल्यू सीख कर गए।
उन्हें जाते से ही वहां पर within six month internship मिल जाती है। और कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि टैबल्यू के ऊपर, मतलब as a Tableau developer one lakh dollar, one lakh twenty thousand dollar, मतलब एवरेज पैकेज अगर बात करें तो eighty to ninety thousand dollar as a Tableau developer earn कर रहे हैं। सो, एक बार आप सर्च भी कर सकते हैं। मेरे पास जो भी डेटा है ये मेरा बनाया हुआ डेटा नहीं है, गूगल पर सब कुछ अवेलेबल है। आप सर्च करें Tableau developer salary in U S या फिर Tableau developer salary in India, आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के थ्रू मेरा आपको बताने का पर्पज ये था कि अगर आपको अपना करियर data science में स्विच करना है तो कंफ्यूज ना हो। एक होता है पूरा एनालिटिक्स और एक होता है पूरा A I. If you want to switch in A I, then start learning R programming, machine learning, statistics and some data structure algorithms and the basic knowledge of eleven twelve mathematics. But if you want to switch your career as a business analytics, if your background is non-technical or M B A or management or like something else, then don't worry, start learning Python, Python libraries for data science like NumPy, Pandas, scikit-learn, Matplotlib and S Q L, Oracle for data and Tableau. दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको यह समझ में आ चुका होगा कि data science में आप अपना करियर कैसे स्विच कर सकते हैं। Apart from this, Programmers Point पे हम लोगों ने data science के कई सारे अलग अलग तरह के कोर्स लॉन्च करे। एक कॉलेज के स्टूडेंट से लेकर तो एक वर्किंग प्रोफेशनल तक, छोटे से लेकर तो बड़े कोर्स तक, बेसिक कोर्स से लेकर तो प्रोफेशनल जॉब गारंटीड या जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज तक हम लोगों ने क्रिएट कर रखे हैं। एक बार अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी काउंसलिंग चाहिए, उसके लिए आपको कुछ पे करने की जरूरत नहीं है। काउंसलिंग के लिए फ्री काउंसलिंग है। आप आधे घंटे मेरे साथ बैठे ऑफिस पर या टेलीफोनिकली आप टॉक करें, आपको यह समझ में आ जाएगा कि how can you switch your career as a data scientist and आप अपने करियर में आगे जाके इसमें पैसा कैसे कमा सकते हैं। देखिए दोस्तों, जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज तो है ही, साथ में आगे जाके आप अपने करियर में फ्रीलांसिंग भी कर सकते हैं, प्लस आगे जाके इसका ट्रेनिंग मार्केट बहुत बड़ा है। अगर आप एक अच्छे ट्रेनर बन जाते हैं तो data science में आपको बहुत अच्छी इनकम मिल सकती है। सो, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं पूरे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। इसके अलावा कोई डाउट आता है तो प्लीज आप मुझे कमेंट करें या रिप्लाई करें या मेरे नंबर पे कॉल करें, मैं आपकी हर क्वेरीज को सॉल्व करूंगा। Thank you so much.